बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएँ।
फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. पिछले डेढ़ महीने से ज़्यादा समय से आपको बता दें कि जो चुनावी शोरगुल है वो कल शाम पाँच बजे थम गया था और कल शाम पाँच बजे तक ईवीएम में तमाम प्रत्याशियों की जो भविष्य है, जिनकी किस्मत है, वो कैद हो जाएगी और नतीजे आपको बता दें कि 10 मार्च को आएगा और 10 मार्च को ये पता चलेगा कि उत्तर प्रदेश का नया शहंशाह कौन होगा। उत्तर प्रदेश में वर्तमान परिस्थितियों के अनुसार आपको बता दें कि कल शाम को हम आपको बता देंगे कि कौन सबसे मजबूत है, किसका पलड़ा भारी है सही मायने में। लेकिन आज की तारीख में देखें तो बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, तीनों ही राजनीतिक दलों ने इस तीसरे चरण को लेकर पूरी ताकत झोंकी है। और आपको बता दें कि यही वो चरण है जहां पर विपक्ष की पिछले बार आपको देखें तो लाज बची थी, यानी पिछले जो बीएसपी के चाहे उन्नीस सीटें आई तो उनमें से अधिकांश सीटें हैं वो पिछले दो चरणों की जो सीटें रही है उनमें ही आई थी। समाजवादी पार्टी को भी अधिकांश सीटें इन्हीं दो चरणों में मिली थी। तो ऐसा मैं आपको बता दें कि इस आखिरी चरण में सभी राजनीतिक दलों ने पूरी ताकत लगाई। वाराणसी के अंदर सभी का जमावड़ा भी देखा गया। अखिलेश यादव ने रैली की, बीएसपी अध्यक्ष सुप्रीमो मायावती जी ने रैली की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी दो दिन तक वाराणसी में रहे और उन्होंने भी रोड रोड शो और रैलियां की थी। तो यानी कुल मिलाकर अंतिम चरण को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों ने पूरी तैयारी कर ली है और सभी राजनीतिक पार्टियों की तरफ से अब आखिरी दाव चरण है वो चला जा रहा है। कल सुबह से वोटिंग हो जाएगी, सुबह सात बजे से आपको बता दें कि वोटिंग होगी और शाम को लगातार पाँच बजे तक आपको बता दें कि लगातार वोटिंग रहेगी। तो ऐसे में आपको बता दें कि देखना दिलचस्प होगा कि इस बार के विधानसभा चुनाव में कौन सी राजनीतिक पार्टी कितनी मजबूत होती है। कल शाम से सभी राजनीतिक पार्टियों के साथ साथ ही आपको बता दें कि जो टीवी चैनल्स है उनके भी एग्जिट पोल आने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि चुनाव आयोग ने ओपिनियन पोल पर रोक लगाई थी। चुनाव के बाद आपको बता दें कि मतदान के बाद जो एग्जिट पोल है उन पर किसी भी पार्टी ने रोक नहीं लगाई थी। बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी तीनों को ही सत्ता में वापसी की पूरी उम्मीद है। बात करें अगर सबसे ज़्यादा रैलियों की तो सबसे ज़्यादा रैलियां भारतीय जनता पार्टी ने की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा की अगर हम बात करें तो योगी आदित्यनाथ ने करीब करीब हर दिन छः से सात रैलियों को संबोधित किया चुनाव ऐलान होने के बाद, और उन्होंने आपको बता दें कि करीब 200 से ज़्यादा रैलियां, 210 से के आसपास आपको बता दें कि रैलियां की। केशव प्रसाद मौर्य जो डिप्टी सीएम है उन्होंने आपको बता दें कि 110 से 15 के आसपास रैलियां की। वहीं आपको बताने की कोशिश करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी बड़ी संख्या में रैलियां हुई। उन्होंने 28 रैलियां, जमीनी रैलियां करी की और इसके अलावा आपको बता दें कि उन्होंने वर्चुअल भी कई सारे संवाद किए। अमित शाह की भी कई सारी रैलियां, राजनाथ सिंह बीजेपी के ये बड़े जो नेता इनके भी, जेपी नड्डा वगैरह इनके भी काफ़ी ज़्यादा कार्यक्रम हुए, जो स्मृति ईरानी वगैरह वगैरह सबके आपको बता दें कि अलग अलग जगहों पर हुए। वो एक अलग कार्यक्रम है, लेकिन ये तो बड़े चेहरे हैं योगी आदित्यनाथ और प्रधानमंत्री और डिप्टी सीएम। इसके अलावा अखिलेश यादव ने 117 रैलियाँ और एक तरीके से देखें तो जनसभाएं भी उन्होंने काफ़ी, जो जन यात्राएं हैं वो भी करीब 20 के आसपास 20-22 जनसभाएं भी उन्होंने वो जन जन यात्रा उन्होंने निकाला है, वो भी निकाली गई थी। और बहुजन समाज पार्टी की तरफ से आपको बता दें कि बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी अकेले नेता है वैसे तो, और बाकी छोटे तौर पर तो सतीश मिश्रा और सीमा कुशवाहा इन्होंने भी मेहनत की और बाकी भी लगे हुए थे, लेकिन एक प्रमुख चेहरा अगर बात को देखें तो प्रमुख तौर से बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी थी, जिन्होंने करीब करीब आपको बता दें कि इक्कीस बाईस रैलियों के आसपास रैलियां की थी। तो यानी कि तमाम राजनीतिक पार्टियों ने अपनी अपनी ताकत और अपनी अपनी समीकरणों के अनुसार चुनाव लड़ा है किसी और अपनी अपनी आपको बता दें कि सभी राजनीतिक पार्टियों की एक अलग स्ट्रेटजी होती है, अलग रणनीति होती है, अलग ताकत होती है। जैसे बसपा चाहे रैलियां करे ना करे उसको, इसके बावजूद भी अनुसूचित जाति जनजाति का एक बड़ा तबका उनके साथ हमेशा से खड़ा रहा है और वो वोट बैंक आपको बता दें कि मिलता रहा है। लेकिन समय परिवर्तित हो रहा है, देखना दिलचस्प होगा। दस तारीख को सभी राजनीतिक पार्टियों की जो किस्मत है वो ईवीएम में कल शाम को कैद हो जाएगी और दस तारीख को जब नतीजे आएंगे वो कई सारी बातों को महत्वपूर्ण करेगा।